Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के आजकल एग्ज़ाम चल रहे हैं और हिंदी का भी एग्ज़ाम होना है स्टूडेंट्स का, तो उनके लिए आज का हम कंटेंट लेकर आए हैं। आज का जो हम कंटेंट लेकर आए हैं एम ए एच एल पाँच सौ एक है और आपके पेपर का नाम है हिंदी साहित्य का इतिहास और आदिकालीन कविता। इसमें क्या है, हम आपको टॉपिक वाइज तो नहीं पढ़ाएँगे क्योंकि अभी आपके एग्ज़ाम है। अगर आपकी क्वेरीज रही और आप विंटर में जाकर एग्ज़ाम देंगे तो टॉपिक वाइज भी आपको क्लासेस दे दी जाएगी, लेकिन फ़िलहाल आपको यहाँ पर हमने क्लियर करना है कि जो आपका पेपर है हिंदी साहित्य का इतिहास और आदिकालीन कविता, इसका पार्ट वन है ये आपका, और ये एम ए फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए है। प्रथम सत्र यानी कि जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पेपर है एम ए एच एल पाँच सौ एक। अब यहाँ पर हमने चेक करना है आपकी कितनी यूनिट हैं और यूनिट वाइज आपके टॉपिक कौन-कौन से बन रहे हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए आपकी जो खंड वन है, खंड वन में यहाँ पर यूनिट है चार, फिर यहाँ पर खंड टू में आपकी जो है फिर से चार यूनिट, इस प्रकार से आपकी आठ हो गई। फिर यहाँ पर नेक्स्ट आपका जो है आठ ही यूनिट इन्होंने ली हैं। तो बहुत ही कम सिलेबस है आपके प्रथम सत्र हेतु यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के लिए बहुत ही कम है, एट ही यूनिट है आपको करनी है और बहुत ही आसान है ये वाला सिलेबस आपके लिए। चलिए चेक कर लेते हैं आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे और किस प्रकार से अगर आप विंटर के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप नोट्स बनाइए, और अगर आप विंटर की तैयारी नहीं कर रहे हैं और अभी आपके एग्ज़ाम है तो आप चिरपी नोट्स बनाइए। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर पहले आपको लेना है इतिहास का अर्थ एवं स्वरूप, इतिहास की परिभाषा, ठीक है। अब यहाँ इतिहास लेखन की जो पाश्चात्य परंपरा रही है इसको भी पढ़ लीजिए और साहित्य इतिहास अर्थ एवं स्वरूप ये पढ़ लीजिए, और इतिहास का जो है विज्ञान एवं कला से क्या संबंध रहा है, ठीक है। तो ये दो तीन टॉपिक हैं इस वाली यूनिट में, इसको आप क्लियर कर लीजिएगा और यहाँ से अपने नोट्स बना लीजिएगा। जो टॉपिक मैं आपको बता रही हूँ तो उन टॉपिक के नोट्स बना लीजिए, या फिर उनके एक तो होते हैं नोट्स आप जो है सारा लिखते हैं। चिरपी नोट्स में क्या होता है, आप किसी टॉपिक को लाइन वाइज शॉर्ट कर लेते हैं, उसमें से आप टॉपिक आपने पढ़ा और उसमें से आप लाइनें लिखते चले गए, जिससे आपको याद रहता है कि हाँ हमने ये टॉपिक पढ़ा था।
ठीक है, चलिए सेकंड यूनिट पर हम आ चुके हैं। सेकंड यूनिट में हिंदी साहित्य इतिहास परंपरा का उद्भव एवं विकास। अब इसमें आपको क्या पढ़ना है, दोनों ही टॉपिक आपको पढ़ने पड़ेंगे। इसके बाद इन्होंने लिए हैं जिस जिसने इतिहास लिखा है, गारसादा तासी हैं, करमुद्दीन हैं, शिव सिंह सेंगर हैं, जॉर्ज इब्राहिम जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन हैं, मिश्र बंधु हैं, एडविन ग्रीव्स हैं, एफ ई एफ ई के हैं। तो इन सबने अपना अपना इतिहास लिखा है। इसके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको सबके बारे में पढ़ना पड़ेगा और अगर आप सारा नहीं पढ़ सकते हैं तो गारसादा तासी ज़रूर पढ़ लीजिए, ग्रियर्सन के बारे में ज़रूर पढ़ लीजिए और शिव सिंह सेंगर के बारे में ज़रूर पढ़ लीजिए। ठीक है, तीन तो एटलीस्ट पढ़ ही लीजिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बनता है। और यहाँ पर फिर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का इतिहास, इसके बारे में भी आप ज़रूर पढ़ लीजिए, यहाँ से क्वेश्चंस ज़रूर पुटअप होते हैं। चलते हैं आपकी नेक्स्ट यूनिट की तरफ। नेक्स्ट यूनिट में देख लेते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके बनेंगे यहाँ पर। अभी ये इतिहास परंपरा ही चल रही है, यूनिट बहुत कम है, एटी यूनिट है, तो आराम से तैयारी हो जाएगी। चलते हैं यहाँ पर हिंदी साहित्य इतिहास नामकरण की समस्या। अब यहाँ पर जो आदिकाल है, नामकरण की समस्या यहाँ भी रही है, भक्ति काल में भी रही है, रीति काल में भी रही है, आधुनिक काल में भी रही है। अब ये नामकरण की समस्या क्या है? किसी ने आदिकाल को कुछ नाम दिया, किसी ने भक्ति काल को कुछ दिया, रीतिकाल को अलग-अलग नाम दिए। तो इतिहासकार जो भी आपको मैंने ऊपर बताए थे, तो जिस जिसने भी इतिहास लिखा, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, तो उन्होंने अपने हिसाब से जितने भी ये काल हुए हैं इनको अपने हिसाब से अपने ग्रंथ में नाम दिए हैं। तो वो आपको पढ़ना है कि किसने क्या नामकरण किया है, किसी ने क्या, रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या किया है, ग्रियर्सन ने क्या किया है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या किया है, शिव सिंह सेंगर ने क्या नाम दिया है, तो ये सब आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ आपके। यहाँ थोड़ा मैं क्लियर, आपके जो डाउट होते हैं वो क्लियर करती हूँ, क्योंकि मैं ऑनलाइन क्लास तो ले नहीं रही हूँ, मैं बुक वाइज आपको बता देती हूँ, क्योंकि ये बुक कुछ इस तरह की है, जो बच्चा इसको पहली बार पढ़ेगा तो उसको लगेगा कि इसमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो वो चीज़ मैं आपको समझाती हूँ। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, हिंदी साहित्य इतिहास लेखन काल विभाजन। अब पहले तो था नामकरण, नामकरण की समस्या, अब काल विभाजन। अब जैसे आपका भक्ति काल है, भक्ति काल में जो है किसी जो आपके इतिहासकार रहे हैं, साहित्य इतिहासकार रहे हैं, किसी ने कोई समय दिया, किसी ने जैसे तेरह सौ आपका तेरह सौ पिछहत्तर से लेकर सत्रह सौ तक दे दिया रीतिकाल का टाइम। ऐसे ही आपका जो अलग अलग ने दिया है, रामचंद्र शुक्ल जी ने कुछ और टाइम दिया है तो वही काल विभाजन यहाँ पर बताया गया है। तो सभी के बारे में आपको यहाँ पर पढ़ने का, क्रिएशन के बारे में मिश्र बंधु ने क्या दिया है, रामचंद्र शुक्ल जी ने, तीन तो ये इम्पोर्टेंट है ही ऊपर के, बाकी ये भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये तीनों के बारे में तो पूछा जाता ही है। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। नेक्स्ट यूनिट में कौन से क्वेश्चंस या टॉपिक आपके बनेंगे उनको हम चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट है आपका, अब है आदिकाल। पहले क्या था? पहले हिंदी साहित्य के इतिहास की शुरुआत कहाँ से हुई, कौन से लेखकों ने उसको लिखा, कौन से इतिहासकारों ने उसको लिखा, उसमें नामकरण किस काल को क्या नाम दिया गया, उसका टाइमिंग क्या रखा गया, वो सब आपको क्लियर कर दिया गया है। अब आपका शुरू होता है आदिकाल, जहाँ से इतिहास की शुरुआत होती है। किसके? हिंदी साहित्य के इतिहास की शुरुआत होती है। तो आदिकाल से ही सभी ने माना है, हालांकि इसको नाम अलग-अलग दिए हैं सभी ने, लेकिन शुरुआत यहीं से मानी है। टाइमिंग भी सबका अलग है, नाम भी अलग है, लेकिन मानी सबने आदिकाल से ही है, ठीक है। अब यहाँ पर जो वीर गाथा काल है, ये नाम दिया है रामचंद्र शुक्ल जी ने, आदिकाल नाम दिया है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो ऐसे आपको ये सब कुछ यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। अब यहाँ पर आदिकाल या वीर गाथा काल बस यही मान्य रहा है, बाकी सबने अपने हिसाब से नाम दिए हैं, लेकिन मान्यता मिली है आदिकाल और वीर गाथा काल को, ठीक है। अब यहाँ पर आदिकाल के बारे में आपको पढ़ना है। आदिकाल का आधारभूत किस प्रकार से तय किया गया कि यही आदिकाल है, क्या सामग्री के द्वारा बताया गया कि ये आदिकाल है, वो सब आपको यहाँ पर पढ़ना है। हिंदी साहित्य इतिहासकारों ने क्या सामग्री के आधार पर आदिकाल को तय किया। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर। ये सारा जो आपका पेपर है सारा आदिकाल के ऊपर ही डिपेंड है, ठीक है। चलिए अब आते हैं आदिकाल के स्वरूप और प्रक्रिया। क्या सा इसका स्वरूप रहा और कैसी इसकी प्रक्रिया रही, चलिए देख लेते हैं। पहले पढ़ना है आपको आदिकाल का अर्थ एवं स्वरूप, फिर इसकी परिस्थितियां कैसी रहीं, कैसी राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक, साहित्यिक की इसको आदिकाल नाम दिया गया इन परिस्थितियों के अनुसार, ठीक है। बस इतना ही। प्रवृत्तियाँ, प्रवृत्तियाँ पढ़नी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला। तो अगर आपने ये टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ लिया तो समझो आपको आदिकाल सारा अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि आदिकाल में सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, जैन साहित्य, चारण काव्य, लौकिक काव्य, ये आपने पढ़ लिया तो सारा आदिकाल आप पढ़ चुके इसका मतलब, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर आपके।
पढ़ना तो आपको सभी पड़ेगा, डीपली जाकर पढ़ना पड़ेगा, लाइन वाइज पढ़ना पड़ेगा। हाँ, जो टॉपिक मैं बता रही हूँ उनको आप अपनी जो नोटबुक है उस पर नोट डाउन ज़रूर कर लें। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर। नेक्स्ट यूनिट में अब कहा गया है कि जो आदिकालीन कविता थी उसमें रस का क्या रोल था, छंद का क्या था, अलंकार का क्या था, अलंकार योजना किस प्रकार की थी, कौन से रस प्रयोग किए गए हैं। तो इसमें वीर रस का प्रयोग हुआ है, श्रृंगार श्रृंगार रस का प्रयोग हुआ है, ठीक है, और हिंदी भक्त काव्य का भी इसमें हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर श्रृंगार रस और वीर रस का ज़्यादा प्रभाव रहा, ठीक है। वीर रस ज़्यादा इतना नहीं रहा जितना कि श्रृंगारिक यहाँ पर लिखा गया। रीतिकाल में और आदिकाल में श्रृंगारिक ज़्यादा लिखा गया था। अब यहाँ पर जो इनकी काव्य पद्धति थी किस तरह की थी, वह है कथात्मक थी, यानी कि जो कविता भी लिखी जाती थी वो कथा के तौर पर ही लिखी जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप पढ़ेंगे तो थोड़ा और अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। ये आदिकालीन काव्य की अभिव्यंजना शिल्प क्या रहे हैं, जो आपको अभी मैंने ऊपर बताया था, रस रहा है, अलंकार रहा है, छंद रहे हैं, काव्य रूप विशिष्ट रही है, काव्य रूप में देखना आप कौन कौन सी विशेषताएं आती हैं, तो ये सब आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। अब इसकी ऑनलाइन हम लाइव क्लास चलाएंगे, लेकिन थोड़ा हमें टाइम लगेगा। जनवरी फरवरी में जब आपके एग्ज़ाम होंगे WINTER वालों के, तब हम इसकी लाइव क्लास चलाएंगे, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इतना आप इसको पढ़ते रहिए। चलिए, हिंदी साहित्य की आदिकालीन कविता का भाषिक विवेचन यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। अपभ्रंश काव्यधारा का स्वरूप, ठीक है। यहाँ पर अगर आप ये वाला नहीं पढ़ना चाहेंगे तो ये तो आप ज़रूर पढ़ लीजिए, अपभ्रंश और देशभाषा, अपभ्रंश अवहट्ट और पुरानी हिंदी, और यहाँ पर विशिष्ट आदिकालीन रचनाएं और उनकी भाषा, ये तीन टॉपिक आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। कौन सी यूनिट थी आपकी? ये एट यूनिट ख़त्म हो चुकी है। एट यूनिट आपके सिलेबस में बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसे ही बेनिफिशियल वीडियो के लिए, और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी को, जितने भी एमए फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं हिंदी का जिनका पेपर होना है, अगर अभी होना है तो बहुत अच्छा है, अगर WINTER में भी होना है तो तैयारी शुरू कर दीजिए। और यहाँ पर एक कमेंट बॉक्स में क्वेरी ज़रूर सेंड कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और हिंदी मिरर से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके हिंदी मिरर से जुड़ जाइए।